हलो दोस्तों नमस्कार बात करेंगे 12th of January के 1st editorial की और बात करेंगे कि कैसे आप paid courses access कर सकते हैं paid courses buy करने के लिए आपको ये application डाउनलोड करना है play store से या फिर description में इसका link है वहाँ से डाउनलोड किया जा सकता है इसके बाद आप यहाँ पे देखेंगे तो हर एक paid course में हरे category वाइज जो paid courses हमने launch किये हुए है अब तक उन सभी में demo videos आपको मिलेंगे उन सभी के अंदर आपको PDF मिलेगा अभी आज से एक batch start हो रहा है B104 यह वाला batch जो है वो editorial को dedicated है इसमें एक editorial यही मिलता है जो evening में 5 बजे आप देख रहे हैं YouTube पर इसके अलावा एक और जो session मिलता है late night वो quiz session मिलता है ठीक है तो इसमें एक editorial होगा और एक यहाँ पे quiz session होगा उस quiz में 15 questions आपको मिलेंगे और उन 15 questions में common error के questions, synonyms, antonyms के questions, close test के questions randomly आपको दिये जाते हैं जो कि newspaper से ही बना कर आपको provide किये जाते हैं ठीक है तो उससे आपका practice भी होती रहेगी और editorial के माध्यम से यह जो editorial है जो YouTube पर मिल रहा है यहाँ पर PDF नहीं मिलता है, application पर PDF इसका उपलब्द है और साथ मैं बता दूं कि यह editorial morning में 8 या 9 बज़े के करीब update हो जाता है सुबह तो आप जल्दी access प्राप्त कर पाएंगे इसका और PDF इसका मिल जाएगा और एक quiz session इसका मिल जाएगा तो ऐसे काफे सारे paid courses है देखिएगा जरूर से आज के editorial को हम स्टार्ट करेंगे उससे पहले देखेंगे कि कौन-कौन से नए words आप यहाँ सीखने वाले है तो देखिए पहला शब्द है वू जो की एक verb है इसका मतलब होता है try to persuade try to persuade या फिर इसका मतलब होता है attract आकरशित करना कह सकते हो या किसी को मनाने का प्रियास करना ये दोनों ही meaning हो सकते हैं वू के दूसरा है fractious fractious है वो एक executive है ये executive इसलिए है क्योंकि देखो OUS last में दे रखा है जिन words के end में OUS होता है वो executives होता है अब fractious का मतलब होता है quarrelsome या फिर इसका मतलब आप कह सकते हो पगनेशस कह सकते हो जगडालू अन्दरूली को भी बोलते हैं जो बेलगाम है उद्दंड है जिसे आप control नहीं कर सकते हैं annoyed है bad tempered है चिड़चिड़ा है irritable है ये सारे इसके synonyms होते है next word है off late ये एक fringe के रूप में हम लेंगे इसका मतलब होता है recently हाल ही में या वरतमान में ठीक है next है एक और fringe dime a dozen ये भी एक fringe है इसका मतलब होता है very common भहुत ही समान्य भहुत ही ordinary दरजे का next word है pronounced pronounced एक adjective है और pronounced का मतलब क्या होता है pronounced से मतलब होता है आप कह सकते हो इसको pronounced का मतलब striking या फिर इससे कहा जा सकता है obvious या फिर इससे कहा जा सकता है conspeakers ये इसके synonyms होंगे ispust ठीक है clear a whip of something ये भी एक phrase है इसका मतलब होता है a slight sign of something किसी चीज़ का हलका फुलका संकेट a slight sign of something और next है anomaly ये noun है इसका मतलब है irregularity या फिर कहेंगे inconsistency या फिर कहेंगे oddity ऐसा मानने ता ऐनियमित ता ये सब इसका screenshot आप ले सकते हैं ठीक है ये कुछ नए words हैं इसके लाब भी काफे सारे words है हलंकि political article आज का लेकिन words बहुत सारे आप सीखेंगे तो straws in the wind नाम सही ये editorial है straw in the wind का मतलब देखिए straw तिनके को बोलते हैं wind हवा को बोलते हैं हवा में कोई तिनका किधर से किधर जा रहा है कोई भी तिनका उड़ते हुए किधर जाएगा तो आप एक संकेत लगा सकते हैं एक अनुमान लगा सकते हैं कि हाँ भी ये हवा जो है इस direction में बह रही है तो ऐसे ही straw in the wind जो होता है एक छोटी सी कोई चीज जो की एक संकेत देती है आपको किसी चीज के घटित होने का कि future में ये happen हो सकता है उसे बोलता है straws in the wind ठीक है एक phrase के रूप में आप लीजिए straws in the wind का मतलब एक छोटी सी चीज जिससे आपके भविश्य में होने वाली घटनाओं का संकेत मिले उसे straws in the wind कहा जाता है the stereotypical image stereotypical क्या होता है stereotypical का मतलब होता है conventional मतलब परंपरिक आप इसे परंपरिक कह सकते हैं आप इसे hacknade कह सकते हैं hacknade या इसे cliche कह सकते हैं मतलब घिसी पिटी commonplace जो एक image होती है उसे कहा जाएगा stereotypical image commonplace गिसी पिटी या फिर कोई भी एक ऐसी छवी जो आप हमेशा देखते आए हैं किसी में किसी के काम करने का तरीका वही है एकी धर्रे पर चलता है तो उसे उसे stereotypical कहते हैं तो stereotypical image जो है किसकी politicians की कहा पर भारत में in popular culture किसमें popular culture में एक लोखप्री है sanskriti में it's mostly unflattering यह जो image है इसके लिए इजा रहा है यह लगभग कैसे रहती है unflattering unflattering क्या होता है unattractive अनाकरशक unattractive कहा जा सकता है या इसे आप critical कह सकते हो पेचीदी की पौन तो यह image जो है अनाकरशक है but it is also somewhat unfair लेकिन यह भी मतलब कुछ हद तक unfair भी है अनुचित भी है somewhat एक adjective के रूप में यूज किया जाएगा इसका मतलब मतलब एक adjective adverb के रूप में यूज किया जाता है इसका मतलब थोड़ा बहुत थोड़े बहुत extent तक थोड़े बहुत हद तक ऐसा कोई meaning मिलेगा इसका तो stereotypical image जो है politicians की भारत में एक popular culture में वो लगभग unfettering रहती है unattractive रहती है लेकिन यह कुछ हद तक unfair भी रहती है यह अनुचित भी है ठीक है actual में बात करना चाहता है लेख कि यहाँ पे कि किस प्रकार से चुनाओ के time पे कैसे party men जो हैं वो defectors बन जाते हैं कैसे वो parties को छोड़ दूसरी party में चले जाते हैं कैसे लोग जो electorates हैं electorate हैं वो कैसे मतलब vote दूसरों को देखकर दूसरे को सब्ता में ले आते हैं तो यह सब चर्चा हैं politics का जो nature है उसके हम चर्चा करेंगे कहने को political article लेकिन words बहुत सारे आपको सीखने को मिलेंगे politics है जो vocation vocation का मतलब profession होता है job होता है occupation होता है वेवसाई होता है तो politics एक वेवसाई के रूप में अब इसकी verb है is politics साथ में verb singular आती है is not an easy one तो अगर vocation के रूप में कोई politics को अपनाए कोई profession के रूप में politics को अपनाए तो ये कोई आसान चीज नहीं है and no one receives no one की verb receives है और कोई भी जो है more scrutiny किसी की भी जांच पड़ता लितनी नहीं होती है scrutiny का मतलब inspection होता है inspection इसका मतलब पर्यूजल होता है examination होता है जांच को बोलता है कुलमिला के बादी है तो किसी की भी जांच पड़ता लितनी नहीं होती है जितनी की होती है legislators की विधायकों की politicians की राजनेताओं की in public life लोक जीवन में and despite there being despite there being several things अब देखो होने को तो यहां पे several things अब आ रहाना चाहिए था लेकिन चुकि despite preposition लग गया तो preposition अपने बाद में ing form लेता है इस कारण से यहां पे being लगाना पड़ा ठीक है इसलिए यहां पे B का ing form being लगाना पड़ा तो despite there being several things to improve upon और इस चीज़ के a fair amount of accountability क्या यहां पे allow करती है fair amount of accountability मतलब एक अच्छी खासी मात्रा में fair amount जहां पे है यहां इसका मतलब है एक नपितुली मात्रा balanced amount किस चीज़ का accountability का जवाब देही का by empowering कैसे empower करके power देकर किसको water को किसलिए to evaluate those contesting to represent them कि वो water जो है वो evaluate करें evaluate मतलब जांच करना होता है उन लोगों की contesting जो की लड़ रहे हैं परतिसपरदा कर रहे हैं to represent them उनका परतिस्परदा करने के लिए बद चुनाव में खड़े हो रहे हैं बात सीदिशिए फिर समझना politics की verb है वो is है ये तो कुछ subject verb थे scrutiny का मतलब जांच होती है despite एक preposition है despite के बाद में कभी भी off नहीं लगाना है याद रखना है जेंडरली एक्जाम में जो question despite का आता वो यही प्रशना आता है कि despite में off दे के प्रशन पूछा जाएगा गलत हो जाएगा तो politics जो है vocation के रूप में वो आसान नहीं है और कोई भी जो है उसकी अधिक जांच नहीं होती है किसके तुलना में अगर विधायकों राजनेताओं की बात करें तो public life में सबसे ज़्यादा scrutiny से इनको गुजरना पड़ता है और करेंब बहुत सारी चीजन सुधार करने योगे हैं उसके बावजूद भी ठीक है electoral democracy जो भारत में है वो fair amount of accountability तै करती है कैसे water को accountability देती है भारत की राजनेती जो है water को एक empowerment देती है मतलब ताकत देती है power देती है कि वो उन लोगों का जो चुनाव में खड़े हो रहे हैं उनका प्रतिनित्वा करने के लिए उनको evaluate कर सकते हैं evaluate का मतलब होता है assess करना मुल्यांकन करना ठीक है इस से आगे देखे यट फिर भी यट एक contradictory statement denote करने के लिए conjunction के रूप में आता है फिर भी if there is one act यदि कोई ऐसी चीज है that reminds that यहां पे इस act के लिए आ रहा है तो फिर इसकी verb जो है वो reminds है फिर भी यदि कोई ऐसी चीज है that reminds citizens of the tendencies जो की citizens को politicians की tendencies को remind करवाता है remind का मतलब होता है याद दिलाना यदि फिर भी कोई ऐसी चीज है जो की याद दिलाता है नागरिकों को राजनेताओं की tendencies प्रवर्ती के बारे में it is that of तो वो प्रवर्ती क्या है it की verb is है वो है switching sides on the eve of fresh elections on the eve of का मतलब होता है किसी के कोई भी important आवसर है कोई भी important कोई चीज है उसकी पूर्वसंधिया पर इसको वैसे कह सकते है just prior to something ठीक पहले fresh elections मतलब नए चुनाव जब होते हैं तो कोई राज्य में जब चुनाव होते हैं तो उसके ठीक पहले ये जो मतलब लोग है politicians हैं क्या करते हैं sides से switch कर लेते हैं जैसे अभी BJP में हैं तो अगर up की बात करें तो बहुत सारे जो विधायक हैं विधायक में ज़ा रहे हैं समाजवादी पार्टि में ज़ा रहे हैं बैंगोल में चुनाव देखा आपने तो बैंगोल में त्रीमूर कोंग्रेज से बहुत सारे विधायक निकल कर switch करके आये थे है वो चीज जो कि याद डिलाती है नागरिकों को किस बारे में politicians के tendencies को लेकर tendencies का मतलब होता है मतलब प्रवर्ती तो यदि कोई ऐसी चीज है जो राजनेता की प्रवर्ती को दर्शाती है तो वह चीज क्या है वो यह चीज है कि राजनेता लोग जो हैं, वो किसी भी राज्य में होने वाले चुनाव होते हैं, उनसे पहले वो sides को switch कर लेते हैं, अपने party चेंज कर लेते हैं, no state is spared of this act, spare का मतलब होता है, leave, छोड़ना, तो कोई भी state ऐसा नहीं है जो इस act से अच होता है, मतलब कोई भी बचा हुआ नहीं है, हर state में ऐसा होता है and hardly any party, और मुश्किल से ही कोई party होती है, escapes defection, जो की defection से बचती है defection का मतलब क्या होता है, defection का मतलब दल त्याग होता है, ठीक है दल त्याग party को छोड़ना, इसको बोलता है defection और hardly, hardly negative word है, ऐसी कोई भी party नहीं है, जो defection से बचता हो बनलब हर party में ये defection देखा जाता है, हर party से लोग जो है, जो राजनेता है या party man है, वो switch कर जाते हैं, दूसरी party में चले जाते हैं इने word एक ऐसी दुनिया में, देखो word के पहले वैसे दे लगता है आप कोई खास प्रकार के word की बात कर रहे हो, एक अलग दुनिया की बात कर रहे हो तो उसमें ए लगा सकते हैं, तो इने word एक ऐसी दुनिया, अब दुनिया कौन सी, वो बताया है आगे where principles and ideologies determine party affiliation, affiliation का मतलब होता है connection या फिर relation, संबंद को बोलते हैं, connection को बोलते हैं तो कहरा कि एक ऐसी दुनिया जहां पर सिध्धान्थ और विचारधारा तै करती है पार्टी के संबद्धता को कि किस पार्टी से जुड़ना है, वो depend करेगा कि पार्टी के विचारधारा क्या है, अगर आपकी विचारधारा पार्टी के विचारधारा मेल खाती हो तो दोनों आप मिल जाते हैं switching parties at the last minute, तो अंतिम मुवमेंट पर जाके parties को switch करना would be, अब यह would जो है switching की verb है, would model है तो base form है would be a rare anomaly, तो यह होगा, एक rare anomaly, एक ऐसी एनियमित्ता जो दुरलब है for there would have been, कारण क्या है, for, for मतलब क्योंकि, यहाँ पर conjunction है for क्योंकि there would have been ample time, ample का मतलब होता है sufficient, ample का मतलब होता है sufficient या enough, क्योंकि परियाब तो समय रहता, for disgruntled party man, disgruntled का मतलब होता है dissatisfied, acentust, words काफी सारे सीखेंगे, एक इसका synonym कर सकते हो आप discontended, acentust, ठीक है, तो काफी time रहता था किसके लिए disgruntled party man के लिए उन party man के लिए जो की acentust है, to rethink, फिर से सोचने के लिए, क्या सोचने के लिए the bandwagon they had hitched themselves to, bandwagon होता है एक popular idea, या एक ऐसा विचार जो अचानक से प्रसिद्ध हो चुका है, ठीक है, bandwagon से मतलब है an idea that has suddenly become popular, become popular, एक ऐसा विचार जो अचानक से popular हो गया हो, hitch का मतलब होता है, जोड़ना, fasten, बांधना, जोड़ना, ये इसका synonym में, तो there would have been ample time, तो काफी परियाप तो समय रहता for discredential party man, एस अन्तुष्ट party कार्य करताओं के लिए, to rethink कि वो फिर से सोचें, उस party, bandwagon का मतलब party मालो, उस party के बारे में, जिससे उन्होंने अपने आपको बांधे हुए था, जोड़े हुए था, ठीक है, तो एक ऐसी दुनिया में, जहांपे principles और ideologies, ये इस की वब determine है, जो तै करती है, party के संबदता, वो किस party है जुड़ना है, वो depend करता है, party और आपके विचारधारा पर, switching party, switching यहां पर gerund है, जब ING form करता बन जाती है, तो उसे gerund कहिए, switching party to the last minute, कि किसी party को anti movement पर छोड़ना, would be a rare anomaly, तो ये कोई, एक rare anomaly होगी, ठीक है, एक दुरलब सी एन ये मित्ता होगी, for there would have been ample time, क्यों, क्योंकि काफी परियाप्त समें रहता, उन disgruntled party men के लिए, to rethink, सोचने है तू, उस party के बारे में, जिससे उन्होंने अपने आपको क्या कर रखा है, जोड रखा है, ठीक है, आगे देखें, but in the real world, लेकिन अगर वास्तविक दुनिया की बात करें, अब ये तो बताए है, कि ऐसी दुनिया, एक कलपना करके बताए, आब वास्तविक दुनिया की बात करें, elections bring in hard calculation, bring in का मतलब होता है introduce करना, या तो involve करना, शामिल करना, या फिर इसका मतलब होता है, introduce करना, ठीक है, तो कहरा कि चुनाव जो है, वो एक hard calculation introduce करते हैं, मतलब एक अलग सी गनित, एक पेचिदगी पूर्ण गनित, यहाँ पे introduce करते हैं, politicians who sense, वो राजनिता, who यहाँ पे इसके लिए आ रहा है, अब इसकी politicians की वब आर है, राजनिता तयार रहते हैं, to take the risk to switch, कि वो खत्रा उठा ले, एक party को छोड़कर दूसरी में चले जाए, उनको पता लग जाता है कि इस बार ये party सत्ता में आने वाली है, तो भाप जाते हैं सिस्तितियों को, और पहले वाली पार्टी को छोड़कर दूसरी पार्टी में जाना चाहते हैं, तो but in the real world, लेकिन वास्तिक दुनिया में, जो real world है, उसमें elections जो हैं, वो hard calculations लेकर आते हैं, introduce करते हैं, politicians वो politicians, जो की sense करते हैं, आभास जिनको हो जाता है, तो who जिन राजनेताओं को आभास हो जाता है, थोड़े बहुत बदलाव का, किसमें मतदाताओं के mood में, वो तयार रहते हैं, switch करने के risk को लेने के लिए, ठीक है, these occurrences, यह जो घटनाए हैं, these यहां demonstrative adjective है, occurrences noun है, ठीक है, this, that, these, those, यह demonstrative adjective भी होते हैं, demonstrative pronoun भी होते हैं, बस फर्क इतना है, कि इनके बाद में noun लगा दें, तो demonstrative adjective कहलाएंगे, अगर noun नहीं होगा इनके बाद, तो इनके demonstrative pronoun कहा जाएगा, तो यह जो घटनाए है, occurrences की spelling याद रखिएगा, अभी important है, double c है, double r है, यह important spelling है, कहीं पर भी पूछी जा सकती है, these occurrences are more pronounced, pronounced का मतलब होता है, बिल्कुल clear, obvious, लिखाया था ना भी, first slide में दिया था, को, marked, ispast को बोलते हैं, कौन speakers को बोलते हैं, तो यह occurrences जो हैं, वो अधिक ispast हो जाते हैं, when party select the legislator, जब party जो हैं, अपने विधायकों को चुनती है, on considerations, मानेताओं के अधार पर, सोच विचार के अधार पर, such as, जैसे की, caste है, community identity है, कि जाती की पहचान के अधार पर, community, किस community से उस अधार पर, but they are no longer rare events, लेकिन यह जो चीज़ें हैं, वो अब कोई rare events नहीं हैं, ऐसा नहीं है कि दुरलब सी घटनाएं हैं, कभी कबार देखने को मिलती हैं, तो आई दिन होने लग गया है, इन states ऐसे राज्यों में, where the polity features, a clear ideological divide, जहां पे राजनिती जो है, उसकी विशेस्ता होती है, यह इसकी verb है, अ clear ideological divide, कि एक पूरी तरीके से स्पष्ट वेचारी के मतभेद मिलता है, for instance, उधारन के लिए केरिला है, ठीक है, these occurrences की verb R है, parties की verb select है, they की verb R है, politics की verb features है, यह घटनाएं, अधिक स्पष्ट हैं, जब parties अपने विधायकों को चुनती है, considerations के अधार पर, सोजविचार के अधार पर, सोजविचार उनका किस पर अधारित होता है, caste और community identity पर, लेकिन अब यह जो घटनाएं हैं, वो rare नहीं है, even in states, उन states में भी, जहां पर politics की विशेश्टा यह होती है, कि clear ideological divide है, कि जहां पर इस पर्ष ट्रोप से विचारिक मद्भेद हैं, वहां पर भी यह अच्छुते नहीं हैं, जिसे की केरला में देख लीजिए, but there are also occurrences, लेकिन कुछ घटनाएं ऐसी भी होती हैं, ऐसी घटनाएं भी हैं, occurrences की verb आर है, क्योंकि there से start है इस बार, तो inversion लगेगा, मतलब क्रिया अपने subject से पहले आएगे, ऐसे occurrences भी है, dime a dozen, मतलब बहुती ordinary है, dime a dozen एक phrase है, इसका मतलब very common, बहुती common है, when the electorate does not, यह does not नहीं आएगा, do not आएगा, क्योंकि electorate जो है, वो plural noun होती है, इसके बाद में verb है, हमेशा ही plural लगानी है, क्योंकि जब, जो मतदाता है, do not punish political opportunist, वो punish नहीं करते हैं, दंडित नहीं करते हैं, किसको, राजनेटिक, जो अवसरवादी लोग हैं, जो यह देखते हैं, कि भही कहाँ पर कुर्सी उनको मिल सकती है, उसी party में जाता है, उनको बोलता है, political opportunist, and considerations, और वो विचारधा रहा हैं, other than legislative ability, किसकी बजाए, legislative ability की बजाए, मतलब आप में legislative ability है की नहीं है, आप उस पद को संभाल सकते हैं की नहीं संभालते हैं, उसके अलावा, जो considerations हैं, वो ही तै करती हैं, यह इसकी वर्ब है, the electoral fortunes of contestants, कि जो contestants है, जो चुनाव में भागीदारी ले रहे हैं, जो की खड़े हो रहे हैं चुनाव में, उनका चुनावी भविश्य कैसा होगा, उनका चुनावी भग्य कैसा होगा, उसको तै करता हैं, occurrences की वर्ब आर है, electoral की वर्ब है, जो do not आएगी, considerations की वर्ब है, वो determine है, ठीक है, dime a dozen का मतलब very common है, बहुत ही समान है, इन दे केस ओफ गोवा, अब बात करें, गोवा के केस की, तो गोवा के केस में, a state with a small assembly, ये कैसा राज्य है, जो छोटा सा विधान समा यहाँ पे है, and which has a history of party hoping, और यहाँ इसका इतिहास रहा है, इसका इतिहास रहा है कि party hoping का, hop का मतलब jump लगाना, जैसे मेंडक फुदकता है, एक जगह से दुसरे जगह पे वैसे ही विधायक लोग, या party के जो लोग हैं, वो opportunist होते हैं, किसी एक party में दाल उनकी नहीं गल रही, दूसरी party में, वो hop कर जाते हैं, इसलिए defectors को कह सकते हो, दल बदलू कह सकते हो, turncoat कह सकते हो, एक वर्ड होता, turncoat, ये दल बदलू होता है, एक वर्ड होता, defector, ये दल बदलू होता है, तो गोवा के case में, एक state, जो कि छोटी सी विधान सबाई यहां पे है, और जिसका इतिहास रहा है, party hoping का, दल बदलू का, the spurt, spurt का मतलब अचानक से वरदी, surge, या eruption, तो अचानक से जो इस वरदी है, कि इसकी दल बदलने वाले घटनाओं की, of late मतलब हाल ही में, should not come as a surprise, उसको आप आश्चरी के रूप में ना ले, इसको अचंबित होने वाली बात नहीं है, ये तो होता आया है, ठीक है, but the fact that electoral contestation in an already fractious politics, पॉलिटी, fractious का मतलब है, जगडालू, बताया था भी आपको, लेकिन ये जो fact है, क्या fact, कि electoral contestation, जो चुनाओं परतिस परदा है, in an already fractious quality, पहले से ही जो राजनीती, fractious है, जगडे जहां पे होते आये हैं, जो बेलगाम हैं, with a high number of competitive political parties, और इसमें क्या होता है, राजनीती में, कि बहुत बड़ी संख्या में, परतिस परदात्मक, राजनीतिक पार्टियां होती हैं, तो ये जो fact है, ये देखो है, जिसके लिए है, has now increased, अब ये बढ़ चुका है, with the Trinamon Congress and the Aam Aadmi Party in the Fray, फ्रे का मतलब दंगल है, competition का जो arena होता है न, arena को बोल सकते हो, battlefield को कह सकते हो, तो इस दंगल में, अब चुँकि Trinamon Congress भी कुर चुकी है, आम आदमी party भी आ चुकी है, तो अब की वार इन parties की संख्या भी बढ़ चुकी है, फिर समझेगा, कि भाई, लेकिन ये जो fact है, क्यों सा fact, कि electoral contestation जो है, जो चुनावी परतिस परदा है, पहले से ही fractious polity में, जिसमें बहुत बड़ी संख्या में competitive political parties है, has increased with the Trinamon Congress, तो आम आदमी party के आने से, राजनेतिक partyों के नाम से पहले दे लगेगा भी, यहां Trinamon Congress के पहले दे है, यहां आम आदमी party के नाम से पहले दे है, है, hedge exacerbated matters, अब यह तो fact की verb यह hedge नहीं है, यहाँ पर, यह fact की verb यह है, यह verb है इसकी, और यह hedge जो है, यह आ रहा है, high number of political parties, यह number के लिए आ रहा है कि इसके संख्या बढ़ चुकी है, electoral contestation बढ़ चुका है, sorry, यह इसकी verb है, तो कह रहा है कि यह जो fact है, fact अब यह hedge exacerbated, इसने exacerbate कर दिया matter को, exacerbate क्या होता है, इसका मतलब worsen करना होता है, बदतर बनाना होता है, worsen aggravate, मतलब कोई भी स्तिती खराब है पहले से, उसको और अधी खराब करते हैं, तो उसको बोलता है exacerbate करना, ठीक है, तो यह fact की verb तो यह है, electoral contestation की verb यह है, ठीक है, तो कहरा है कि fact जो है कि electoral contestation बढ़ चुका है, क्योंकि यह दो पार्टिया और अब दंगल में कूच चुकी है, तो यह fact ने क्या कर दिया है, इन मामलों को और अधी खराब कर दिया है, कैसे, by widening the choices for the political opportunist, कि यह political opportunist जो है, जो राजनितिक अवसरवादी लोग हैं, उनके पास अब choices जो हैं बढ़ गई है, widen हो जुकी है, ठीक है, इन उत्तरप्रदेश, यह गवा की बात की, अभी विधानसाबा चुनाव जो है, पांच राज्यों के, उनकी बात यह कर रहा है, अब बात करें उत्तरप्रदेश की, यह मानते हुए भी, यह सोचते हुए भी, कि ऐसे जो defection हैं, ऐसे दल बदलने वाले जो कारिये हैं, वो रूटीन के कारिये हैं, अचानक से बढ़ोत्री जो हुई है, इरप्शन हुआ है, सर्ज हुआ है, मलेज का साइड स्विच करने का, कि भारते जनता पार्टे से मलेज निकल कर समाजबादी पार्टी में जा रहे हैं, तो ये जो चीज है, ये शायद, शुड़ यहां संभावना बता रहा है, शायद ये चिंतित करें किसको ruling party को, ruling party को उन है, उतरप्रदेश में, बीजेपी है, ठीक है, more so, अधिक इसलिए भी है, क्योंकि the party hopers are from the other backward classes, कि जो party hopers है, party hopers का मतलब क्या हो गया, जो दल बदलू, जो लोग है, defectors है, वो OBC से है, अब ये OBC के बारे में दे रखा है, who had been diligently would, और OBC के जो लोग है, उनको बड़ी महनत से, diligently मतलब होती hard working तरीके से, बड़े industrious तरीके से, बड़े महनत तरीके से, would, आकरशित किया गया, मनाया गया, and represented in the BJP, और इनको represent किया गया BJP में, to get an age over the mandal parties की, mandal parties पर, get an age का मतलब, थोड़ी सी बढ़त इनको मिले, थोड़ा सा इनको extra advantage मिले, इसके लिए, तो देखो, ये adverb होता है, और भी का अर्थ देगा, तो ये भी consider कर लिया जाए, कि ऐसे defection, सच के बाद में जब noun लगता है, अगर countable है, तो या तो plural लगाते हैं, अगर countable है, और singular लगाया, तो A और N उससे पहले लगाते हैं, ठीक है, तो उत्तर परदेश में यहां तक कि अगर fact consider कर किया जाए, कि ऐसे defection, जो है routine है, तो जो spurt है MLS का, side switch करने का, कि भारते जनता party से छोड़ के party, समाजवादी party में जा रहे हैं, तो इससे जो 77 party है, उसको चिंतिया तो होगी, और अधिक इसलिए भी चिंतिया होगी, क्योंकि party hoppers जो हैं, वो OBC से हैं, OBC को तो काफी ज़् मतलब ललचाया गया था, काफी ज़्यादा आकरशित करने कोशिश की गई थी, persuade करने कोशिश की गई थी, और इनको representation मिला था BJP में, ताकि मंडल पार्टीज पर इनको बढ़त मिले, इसलिए, the BJP could still take consolation, BJP अभी भी, could है, वो एक present possibility बताने के लिए आता है, तो BJP हो सकता ह कि अभी भी, सांतवना दे अपने आपको, सांतवना, consolation सांतवना को बोलते हैं, solace को कह सकते हो, in the fact, is fact में, that last minute defection की अंतिम छड़ पर होने वाले दल बदल जो है, in West Bengal, West Bengal में, had little effect, जो को little लग रहा है, इसका मतलब no है, negative के meaning में आए गई, little के पहले कोई भी अगर article नहीं है, तो इसे no लिख कर आप लिख सकते हो, तो इसका कोई प्रभाव नहीं पढ़ा था, किस पर, जो सत्ताधारी party, वहाँ पिछले साल चुना हुए थे, उसमें, बीजेपी, अब ये factor जो है, कि बीजेपी से अगर पूछा जाए, कि भी तुम्हारे विधायक जा रहे है, सम ठीक है, लाइक का opposite है, ये, प्रेपरजिशन है, लेकिन उत्पूर्वी राज्जे जो है, उउपी की बात कर रहा है, उसके विप्रीथ, the politics of identity is more salient in उत्तरप्रदेश, शरी, ये पूर्वी राज्जे मतलब वेस्ट उसकी बात है, वेस्ट बेंगोल की बात है, लेकिन इसक identity की जो politics है, यहाँ पे बहुत चहरा बड़ा माइने रखता है, ऐसी जो politics है, वो अधिक प्रमुख है, salient का मतलब यहाँ पे है, prominent, यह अधिक प्रमुख है उत्तरप्रदेश में, तो यहाँ फरक पड़ सकता है दल बदल से, ये कहना चारा है, फिर देखिए, this indicates, this की verb indicates है, ये संकेत करता है, that की, the political contest in a state, की जो राजने तिक प्रतिस्परदा है एक राज्ये में, राज्ये कौन सा, जहाँ पे ruling coalition, जहाँ पे सत्ताधरी जो एक गठ बंदन है, इसने secure किया, 51.2 प्रतिशत vote, और led in 284 of the 403 assembly segments, और assembly में जो 403 seat थी उनमें से 284 पे lead किया, in the state, राज् close goal का मतलब कड़ी परतिस्परदा होना कह सकते हो, narrow escape या close shave कह सकते हो, with the SP, ठीक है, कहने का मतलब इसकी कड़ी परतिस्परदा SP से है, समाजवादी पार्टी से है, putting up a spirited fight, वो समाजवादी पार्टी, put up का मतलब जो प्रस्तुत कर रही है, a spirited fight, spirited का मतलब पूरे जोस से, vivacious, या vibrant, भूती जोस से भरा हुआ, full of energy, तो यह पूरे जोस से, यहाँ पे fight यहाँ प्रस्तुत कर रही है, ठीक है, तो यह indicate करता है कि political contest जो है state में, जहाँ पर ruling coalition ने 51.2% secure किया, votes का, और 403 assembly segments ने, 284 पर lead किया state में, 2019 के लोगसवा चुनाव में, वो यहाँ पे close goal इसको मि मिल रही है, समाजवादी party से, जो की, एक spirited fight प्रस्तुत कर रही है, एक पूरे जोस से, पूरे जोस उत्साह के साथ, यह लड़ेगी इस बार, at the very least, मतलब, कम से कम, the aura, aura का मतलब होता है, character या feature of someone, किसी का एक विशेषता कह सकते हो, तो जो aura है, invincibility का, invincibility मतलब, अजे रहन कभी भी हारना नहीं, ठीक है, इसको invincibility बोलते हैं, तो कम से कम, यह जो aura है, invincibility का, जो बीजेपी का रहा है, since 2014 के 2014 से, बीजेपी जो हारी नहीं है, यह जो aura है, यह जो विशेषता है, बीजेपी के जो character है, यह जो feature है, is markedly absent, यह सपश्ट रूप से अब की वार, अनुपस् divided है, अभी भी बटा हुआ है, still है, वो adverb है, इसका मतलब होता है even now, तो विपक्षी खेमा अभी भी बटा हुआ है, the erosion in the बीजेपी support, बीजेपी support बेस में जो erosion है, erosion का मतलब, जो 6 हुआ है, जो कमजोरी आई है, weakening हुई है, debilitating हुई है, erosion उसको बोलते हैं, देखो यह बन से बना हुआ है, तो विपक्ष, जो विजेपी support बेस में जो कमी आई है, is unmistakable, unmistakable का मतलब, इस बात में कोई भ्रम नहीं है, बिलकुल साफ साफ recognize किया जा सकता है, if something is clearly recognizable, तो इसका मतलब है, कि वो unmistakable है, जिससे आसाने से आप recognize कर सकते हो, वो unmistakable है, कोई भ्रम की ब कर unmistakable तक है, और दूसरा जो close है, उसको जोडने से पहले कॉमा लगा रखा है, तो although या दो से जब sentence होता है, तो या तो yet लगता है, या still लगता है, या कॉमा से भी काम चला सकते हो, तो यह था दोस्तों आज के इस editorial में, अब मिलेंगे कल ठीक, शाम पांच बजे, तब त